नमस्कार, ओम शांति। मैं हूं श्रेया और आप देख रहे हैं Peace News. बुलेटिन की शुरुआत से पहले एक नजर आज के हेडलाइंस पर। हरियाणा के फरीदाबाद में ब्रह्माकुमारीज ने किया वीरों और वीरांगनाओं का सम्मान, आजादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत आयोजन। संस्था के मुख्यालय mount abu के सिक्योरिटी सर्विस विंग द्वारा जवानों के लिए ऑनलाइन सेशन, सी आर पी एफ आर पी एफ के जवानों ने लिया हिस्सा। आगरा एकलव्य स्पोर्ट्स स्टेडियम में आयोजित खेल कूद प्रतियोगिता में ब्रह्माकुमारीज आमंत्रित, खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर से मुलाकात कर दी संस्था की गतिविधियों की जानकारी। मॉस्को के बेलकंटो की पंद्रहवीं वर्षगांठ पर कल्चरल प्रोग्राम का आयोजन, ब्रह्माकुमारीज ने किया पार्टिसिपेट। वीरों का सम्मान करना हर भारतीय का दायित्व है। इसी दायित्व को निभाने के लिए हरियाणा के फरीदाबाद में ब्रह्माकुमारीज के एन I T सेवा केंद्र द्वारा सम्मान समारोह का आयोजन किया। ये कार्यक्रम आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत आयोजित हुआ, जिसमें पूर्व सैनिकों और वीरांगनाओं को सम्मानित किया गया।
योग के जरिए हमारी निर्णय लेने की क्षमता बढ़ती है। सभी को ध्यान योग सीखकर उसे अपनी दिनचर्या में शामिल करना चाहिए। यह कहना था भारतीय नौसेना के कमोडोर bk शिव सिंह का। मौका था एन I T में नीलम बाटा रोड के पास ब्रह्मा कुमारी संस्थान में आजादी का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम का। इस कार्यक्रम में पूर्व सैनिकों, वीरता पुरस्कार विजेताओं को और वीरांगनाओं को सम्मानित किया गया। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित जिला उपायुक्त जितेंद्र यादव, जिला सैनिक बोर्ड के प्रभारी major R K Sharma, brigadier Vikram Singh, सुरक्षा सेवा प्रभाग की उपाध्यक्षा bk शुक्ला, सेवा केंद्र प्रभारी bk उषा समेत कई सैन्य अधिकारी उपस्थित रहे। वहीं bk उषा ने कार्यक्रम में आने पर सभी अतिथियों का आभार व्यक्त किया।
अब खबर ब्रह्माकुमारीज के मुख्यालय mount abu से। संस्था के सिक्योरिटी सर्विस विंग द्वारा देश की सुरक्षा में तैनात जवानों के लिए ऑनलाइन सेशन रखा गया। इस सेशन में संस्था के corporate trainer B K doctor E V Swaminathan ने स्टोरीज एवं अनुभवों के आधार पर स्लीप मैनेजमेंट पर ऑनलाइन वर्कशॉप कराई, जिसमें अलग अलग जगह के जवानों, सीनियर ऑफिसर्स ने भाग लिया। इसमें लखनऊ के J R R P F academy के जवान, भोपाल के एन सी सी कैडेट्स और पुणे के सी आर पी एफ के जवानों समेत सीनियर ऑफिसर्स ने पार्टिसिपेट किया।
आपको यह ज्ञात होगा कि जो नॉर्मल वक्त रहता है, जब पूरी सारी रेल की सेवाएं बहाल हो जाती हैं, तो जितनी एक ऑस्ट्रेलिया कंट्री कॉन्टिनेंट की पूरी आबादी है, उतनी आबादी को रोज लेकर हम चलते हैं। और छुटपुट घटनाओं को छोड़कर आ, हम लोग तकरीबन सभी सभी भाई बहनों को, देश के नागरिकों को हम सुरक्षित अपने गंतव्य पर पहुंचाने का भरसक प्रयास और भरसक अथक और सक्सेसफुल प्रयास करते रहते हैं।
अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के खबरों की। वाराणसी के सारनाथ सेवा केंद्र का उच्च शिक्षा विभाग की अपर मुख्य सचिव मोनिका गर्ग समेत उनकी दोनों बेटियों ने जीवन मूल्य आध्यात्मिक कला मंदिर का अवलोकन किया, जहां उनका भव्य स्वागत किया गया। bk बहनों ने आध्यात्मिक चित्र प्रदर्शनी समझाते हुए आज के समय में आध्यात्मिकता को जीवन में बेहद जरूरी बताया। वहीं मोनिका गर्ग ने भी सवाल करते हुए आध्यात्मिकता को गहराई से समझा। इस सुंदर अवसर पर bk सदस्यों ने मोनिका गर्ग समेत उनकी दोनों बेटियों को ईश्वरीय साहित्य देकर दोबारा सेवा केंद्र पर आने के लिए निमंत्रण दिया। ऐसे ही वाराणसी के नाटी इमली सेवा केंद्र का वार्षिक उत्सव मनाया गया, जिसमें बीजेपी महिला मोर्चा की महानगर मंत्री पूजा दीक्षित मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित रहीं। इस मौके पर सेवा केंद्र प्रभारी bk चंदा ने उन्हें गॉडली गिफ्ट देकर सम्मानित किया। वहीं आगरा एकलव्य स्पोर्ट्स स्टेडियम में चल रही खेल कूद प्रतियोगिता पुरस्कार वितरण में brahma kumaris को आमंत्रित किया, जिसमें विशेष आर्ट गैलरी म्यूजियम से bk बहनों ने खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर का तिलक लगाकर स्वागत किया एवं लोकसभा के सदस्य राजकुमार चाहर को गॉडली गिफ्ट्स देकर संस्था द्वारा स्पोर्ट्स में योगदान दिए जाने की जानकारी दी। इस बात को लेकर खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने अपनी खुशी जाहिर की। कर्नाटक के गुलबर्गा सेवा केंद्र एवं शरण बसव विश्वविद्यालय के संयुक्त तत्वाधान में सेल्फ एम्पावरमेंट पर एक दिवसीय सम्मेलन का आयोजन अमृत सरोवर रिट्रीट सेंटर पर किया गया।
इस मौके पर vice chancellor professor doctor V D Maitri, registrar doctor Anil Bidwe, Mysore sub zone प्रभारी bk लक्ष्मी समेत कई विशिष्ट लोग उपस्थित रहे। इस सम्मेलन में शरण बसव विश्वविद्यालय एवं संबंधित महाविद्यालयों से पाँच सौ प्रोफेसर एवं पीजी के साढ़े चार सौ स्कॉलर्स ने पार्टिसिपेट किया।
अब खबर है देश भर में किसानों के लिए आयोजित हुए कार्यक्रमों की, जहां सबसे पहले बात करेंगे मध्य प्रदेश की। जबलपुर भंवरताल सेवा केंद्र पर किसानों के लिए सम्मान समारोह का आयोजन किया गया, जहां जवाहरलाल कृषि विश्वविद्यालय के senior scientist doctor S B Agarwal समेत किसान भाई बहन मौजूद रहे। कार्यक्रम में किसानों को शाश्वत यौगिक खेती के लिए प्रेरित किया गया। ऐसे ही ग्वालियर के माधोगंज सेवा केंद्र पर किसान सम्मान दिवस मनाया गया, जिसमें कृषि विश्वविद्यालय के पूर्व H O D doctor G S Rawat B K Adarsh ने सभी किसान भाइयों को ईश्वरीय सौगात भेंट की। कार्यक्रम के अंत में bk सदस्यों ने किसान भाइयों से शपथ कराई। वहीं छतरपुर अमृत महोत्सव के अंतर्गत किसानों को सम्मानित किया गया। छतरपुर brahma kumaris द्वारा ग्राम बगोता, कदारी, पाली समेत अनेक गांवों में जन जागृति के कार्यक्रम आयोजित किए गए।
संस्था के ग्राम विकास प्रभाग एवं सेवा केंद्रों के संयुक्त तत्वाधान में देश भर में किसानों के लिए कार्यक्रमों का आयोजन हो रहा है। ऐसे ही भोपाल सेवा केंद्र द्वारा ग्राम गुराटी घाट में सुंदर कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें bk डॉक्टर रीना ने किसान भाइयों का सम्मान करने के साथ साथ मास्क वितरण भी किए। खंडवा सेवा केंद्र पर भी चालीस अन्नदाताओं को शॉल एवं श्रीफल देकर सम्मानित किया। टीवी स्क्रीन पर आप मध्य प्रदेश की तीन जगहों की तस्वीरें देख सकते हैं। पन्ना सेवा केंद्र द्वारा गांव बराच में किसानों के लिए कार्यक्रम का आयोजन किया गया। दूसरी तस्वीर इंदौर के प्रेमनगर उप सेवा केंद्र की, भारत की शान अन्नदाता विषय पर कार्यक्रम हुआ। तीसरी तस्वीर सियोनी सेवा केंद्र की, जहां किसानों को सशक्त बनाने के लिए कार्यक्रम रखा गया। मध्य प्रदेश के अलग अलग सेवा केंद्रों की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। न्यू हरसूद सेवा केंद्र की, उसके साथ दूसरी तस्वीर में ओमकारेश्वर सेवा केंद्र। वहीं शाजापुर के bk सदस्यों ने राजमाता विजय राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय में किसानों के लिए आयोजित कार्यक्रम में परमात्मा को याद कर अर्थात यौगिक खेती के लिए प्रेरित किया। किसानों को सशक्त बनाने के लिए सेंधवा पर भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें किसानों को नशा मुक्त जीवन जीने की कला सिखाई। अब कुछ खबरें एक नजर में। उत्तर प्रदेश के रूरा में स्थित पालीवाल नगर में बच्चों के लिए कार्यक्रम, कई स्कूली बच्चों ने किया पार्टिसिपेट। बच्चों ने पर्यावरण एवं स्वच्छ भारत स्वस्थ भारत पर बनाई सुंदर सुंदर पेंटिंग्स। उड़ीसा के भुवनेश्वर सेवा केंद्र पर किसानों के लिए कार्यक्रम, कार्यक्रम में कई किसान रहे मौजूद। bk सदस्यों ने किया शाश्वत यौगिक खेती के लिए जागरूक। यूपी के गोंडा सेवा केंद्र पर किसानों का सम्मान समारोह, किसानों को किया जैविक खेती के लिए जागरूक। bk सदस्यों ने किया किसानों को सम्मानित। दिल्ली के मजलिस पार्क सेंटर पर किसानों के लिए समारोह, इस समारोह में किसानों के कर्तव्यों पर की गई बात। बच्चों ने दी सुंदर सांस्कृतिक प्रस्तुतियां। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा सेवा केंद्र द्वारा किसानों को जागरूक करने पर कार्यक्रम। bk बहनों ने गांव-गांव जाकर किसानों को किया जागरूक, किसान भाई बहनों को किया सम्मानित। शाश्वत यौगिक खेती पर विस्तार से की चर्चा। Andhra Loyola Institute for Engineering and Technology में सेमिनार, सेमिनार में brahma kumaris को किया गया आमंत्रित। अ डे विद my self विषय पर बच्चों के साथ किए bk सदस्यों ने इंटरैक्ट। bk पद्मा ने पॉजिटिव थिंकिंग एवं मेडिटेशन पर की चर्चा। ऐसे ही आंध्रा के काकीनाडा सेवा केंद्र पर किसानों के लिए आयोजित हुआ कार्यक्रम, किसानों को शाश्वत यौगिक खेती के लिए किया जागरूक। bk रजनी एवं अतिथियों ने किसानों को उनकी मेहनत के लिए किया सम्मानित। कार्यक्रम में कई किसान रहे मौजूद। महाराष्ट्र के तुमसर सेवा केंद्र पर किसान जागृति पर चर्चा। bk प्रेमलता, जिला परिषद सभापति समेत कई वरिष्ठ उपस्थित। कार्यक्रम में किसानों को किया सम्मानित। यौगिक खेती के साथ साथ व्यसन मुक्त जीवन पर भी हुई चर्चा।
आजादी अमृत महोत्सव के अंतर्गत छत्तीसगढ़ के भिलाई सेवा केंद्र पर कार्यक्रम, किसानों के सम्मान के लिए आयोजित हुआ समारोह। bk आशा ने किसानों से की अपील, यौगिक खेती का करें ज्यादा से ज्यादा उपयोग, प्रैक्टिकल अनुभवों से बताए यौगिक खेती के बेहतर उपयोग। वहीं धमतरी के मगरलोड सेंटर द्वारा किसानों के लिए कार्यक्रम, दीप जलाकर किया कार्यक्रम का उद्घाटन। सांस्कृतिक कार्यक्रम के साथ बच्चों ने दिया यौगिक खेती का संदेश। bk अखिलेश ने कहा, रासायनिक खाद का उपयोग न करें। कर्नाटक के बीदर सेवा केंद्र पर अन्नदाता किसानों का सम्मान, कृषि क्षेत्र से जुड़े अधिकारियों को भी किया शामिल। कार्यक्रम में कई गांवों से पहुंचे किसान भाई बहन। bk सुनंदा ने अतिथियों एवं किसान भाई बहनों को किया सम्मानित। ओडिशा के नयागढ़ सेंटर पर स्मृति स्तंभ का उद्घाटन, वरिष्ठ भाई bk प्रमोद के चालीस साल की अथक सेवाओं पर सेवा केंद्र ने बनाया स्तंभ। प्रथम स्मृति दिवस पर हुआ स्तंभ का उद्घाटन। भुवनेश्वर के बीजेपी नगर सेंटर पर किसानों के लिए कार्यक्रम, कई गांवों के किसानों ने लिया कार्यक्रम में भाग। bk तपस्विनी की अध्यक्षता में हुआ आयोजन। bk सदस्यों ने कहा, परमात्मा की याद से करेंगे खेती तो मिलेगा बेहतर रिजल्ट। वहीं ब्रह्मपुर के प्रभु उपहार रिट्रीट सेंटर पर किसानों के लिए समारोह। bk मंजू ने किसानों की मेहनत को सलाम करते हुए उनको किया सम्मानित। कार्यक्रम में कई किसान भाई बहन रहे उपस्थित। ओडिशा के नवरंगपुर सेवा केंद्र ने किया किसानों के सम्मान में प्रोग्राम। दिव्य ज्योति भवन में आयोजित इस प्रोग्राम में कई किसान भाइयों ने लिया भाग। bk नीलम की अध्यक्षता में हुआ कार्यक्रम। भोपाल के कोलार सेवा केंद्र पर किसानों को सशक्त बनाने पर सेमिनार। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े कई किसान भाई। किसानों ने वीडियो के माध्यम से रखी अपनी बातें। bk किरण ने यौगिक खेती के साथ साथ व्यसन मुक्त जीवन की भी कही बात। महाराष्ट्र उमरेड सेंटर पर किसानों को किया सम्मानित। bk पूर्णिमा ने किसानों को किया शाश्वत खेती के लिए जागरूक। कार्यक्रम में किसानों ने समझे यौगिक खेती के फायदे। सम्मान समारोह में किसान भाई बहनों के साथ कई अतिथि भी मौजूद। मध्य प्रदेश के मंडला सेवा केंद्र पर किसानों को किया जागरूक। संस्था के कृषि एवं ग्राम विकास प्रभाग द्वारा आयोजन। bk ममता ने कहा, योग से करेंगे खेती तो मिलेंगे अद्भुत रिजल्ट्स। गुजरात सूरत के ओलपाट सेंटर द्वारा कार्यक्रम महादेव शास्त्री विद्यालय में हुआ आयोजन। bk तृप्ति ने जैविक खेती के बताए फायदे। बच्चों के सुंदर परफॉर्मेंस से लगे चार चांद। राजस्थान भरतपुर के विनायक नगर सेवा केंद्र द्वारा आयोजित कार्यक्रम में पहुंचे कई किसान भाई। विशिष्ट अतिथियों ने किया दीप जलाकर कार्यक्रम का उद्घाटन। bk कविता ने उपस्थित किसानों को किया सम्मानित। ऐसा ही सम्मान समारोह झालावाड़ सेवा केंद्र पर भी आयोजित। bk मीना ने किया उपस्थित किसानों को सम्मानित। भारत को उन्नतशील बनाने में किसानों को बनना होगा समृद्ध और आत्मनिर्भर।
ओडिशा के अस्का सेंटर पर आयोजित प्रोग्राम में किसानों को मिला सम्मान, संस्था ने किया किसानों के समर्पण को सलाम। bk सदस्यों ने किया यौगिक खेती के लिए प्रेरित। महाराष्ट्र के बेला उप सेवा केंद्र पर किसान सम्मान समारोह, bk रेखा ने कहा किसान का सम्मान हमारा सम्मान, कृषकों को दी परमात्मा याद में खेती करने की सलाह। मध्य प्रदेश के मोरेना सेवा केंद्र द्वारा किसानों के लिए कार्यक्रम, सभा में किया भारत के अन्नदाताओं को सम्मानित, शॉल पहनाकर बढ़ाया उनका उमंग उत्साह। कार्यक्रम में कई किसान भाई बहन उपस्थित। यूपी के वाराणसी सेवा केंद्र पर किसानों का सम्मान समारोह, किसानों को जागरूक करने के लिए किया गया प्रोग्राम। bk ज्योति ने रासायनिक खादों का उपयोग न करने की दी सलाह, अतिथियों एवं किसानों को किया सम्मानित। ऐसा ही कार्यक्रम देवरिया के बरहज सेंटर द्वारा आयोजित किसानों के सम्मान में रखा प्रोग्राम, जिसमें कई अतिथिगण शामिल। bk रीना ने बताया शाश्वत यौगिक खेती करने के कई फायदे। महाराष्ट्र के लातूर सेंटर एवं लातूर क्लब ऑफ मेट्रो के संयुक्त तत्वाधान में किसानों के लिए कार्यक्रम। कार्यक्रम में जैविक खेती करने वाले किसानों को किया आमंत्रित। Latur club of Latur metro के अध्यक्ष रहे उपस्थित। bk नंदा ने यौगिक खेती के साथ साथ व्यसन मुक्त जीवन जीने की भी कही बात। इंदौर के न्यू पलासा सेवा केंद्र पर बड़े दिन का सेलिब्रेशन, छोटे छोटे बच्चे सेंटा की पोशाक में दिखे बेहद आकर्षक। bk आरती ने किया बच्चों एवं संस्था के वरिष्ठ सदस्यों के साथ सेलिब्रेशन। महाराष्ट्र के देगलू सेवा केंद्र पर किसान सशक्तिकरण पर कार्यक्रम, सैकड़ों किसान भाइयों ने लिया भाग। कार्यक्रम में पूर्व विधायक समेत कई गणमान्य रहे उपस्थित। bk मेनका ने किसानों के हर क्षेत्र में अमूल्य योगदान बताए। छत्तीसगढ़ के धमतरी सेवा केंद्र ने किसानों को किया सम्मानित। bk सरिता ने परमात्मा को याद कर खेती करने की दी सलाह। सौ किसानों का तिलक एवं पगड़ी पहनाकर किया सम्मान। मेरा उत्तराखंड व्यसन मुक्त उत्तराखंड अभियान के अंतर्गत कार्यक्रम श्रीनगर गढ़वाल से मोबाइल वैन द्वारा वर्कशॉप सेमिनार आयोजित। स्कूल्स, कॉलेजेस, स्थानीय निवासियों एवं सुरक्षा जवानों के लिए आयोजित सेमिनार्स। प्रोजेक्टर के माध्यम से बच्चों को व्यसनों के दुष्प्रभावों की दी जानकारी। अभी तक जोशीमठ के करीब पाँच हजार लोगों को व्यसन मुक्त से कराया अवगत। bk राजीव ने युवाओं का मेडिटेशन के प्रति बढ़ाया रुझान। यूपी के गाजियाबाद सेंटर पर क्रिसमस सेलिब्रेशन, सांता क्लॉज बनकर बांटी खुशियां। bk सदस्यों ने बताया क्रिसमस का आध्यात्मिक रहस्य। ऐसे इंदिरापुरम के शिप्रा सन सिटी में लगी चित्र प्रदर्शनी। प्रदर्शनी द्वारा दिया लोगों को आत्मा परमात्मा का परिचय, लोगों को किया मेडिटेशन के लिए प्रेरित। जम्मू सेवा केंद्र पर किसानों के लिए आयोजित कार्यक्रम, संस्था के ग्राम विकास प्रभाग एवं सेवा केंद्र द्वारा आयोजन। शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी के vice chancellor professor J P Sharma हुए शामिल। bk सुदर्शन ने किसानों को यौगिक खेती करने के लिए किया प्रेरित। अब खबरें अंतर्राष्ट्रीय जगत की।
संगीत और साहित्य में अपनी उपलब्धियों के लिए प्रसिद्ध शहर मॉस्को के तोमिलिनो में कल्चरल प्रोग्राम किया गया। एकातेरिना फोरानोवा के नेतृत्व में बेलकैंटो की पंद्रहवीं वर्षगांठ पर आयोजित इस कल्चरल प्रोग्राम में मॉस्को शहर के कई कल्चरल ग्रुप्स ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें ब्रह्माकुमारीज भी विशेष रूप से आमंत्रित रहीं। इस कल्चरल प्रोग्राम में लॉरिसा ग्रिडिना, एलेना टिटोवा और जूलिया सबीतोवा ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम में सभी प्रतिभागियों को डिप्लोमा से पुरस्कृत किया गया। हमें न्यूज़ भेजने के लिए peace news at the rate godlywood studio dot O R G पर मेल करें और पीस न्यूज़ बुलेटिन देखने के लिए हमारे YouTube channel Peace News Godlywood को सब्सक्राइब करें। आज के बुलेटिन में बस इतना ही और नई खबरों के साथ हम फिर होंगे हाजिर। तब तक के लिए लेती हूँ इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।